तो हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम बनाने वाले हैं पनीर की एक बहुत ही बेहतरीन रेसिपी जो है पनीर का भरता। जी हाँ, इसे बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, टमाटर, प्याज और लहसुन का पेस्ट तैयार कर लेंगे और छोटे-छोटे पीस में काट लिया है मैंने। मिक्सर ग्राइंडर में उसे मैंने उसे ग्राइंड कर लिया है और इस तरह से एक बहुत ही प्यारा सा पेस्ट बना लिया है। अब हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है और कढ़ाई पे थोड़ा सा ऑयल ले लिया है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा उसका टेम्परेचर आने पर हम उसमें सबसे पहले जीरे का तड़का लगा देंगे। हम इसमें ले लेंगे थोड़ा सा सरसों। अब हम थोड़ा सा ले लेंगे कसूरी मेथी। जी हाँ, ये मेथी है जिसे कि सुखा दिया गया है और उसे ही कसूरी मेथी कहा जाता है। तो आप ज़्यादा परेशान ना हो कि ये क्या डाल दिया भाई, हम कहाँ से लाएं। और अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा तेज पत्ता। तेज पत्ता डालने से इसका टेस्ट जो है थोड़ा सा और भी ज़्यादा निखर कर आता है और बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों। थोड़ा सा यहाँ पर हम हींग भी डालेंगे। और अब हम इसमें क्या करेंगे, हमारा जो पेस्ट हमने बना करके तैयार किया था उस पेस्ट को हम डाल देंगे और थोड़ा सा इसे पका लेंगे। आपको आपके गैस का फ्लेम जो है थोड़ा सा कम में रखना है, लो में रखना है। और ये है हमारा पनीर, आप देख सकते हैं ये जो है ये 400 ग्राम का पनीर है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं 200 ग्राम का ही बना रहे हैं क्योंकि दो पर्सन के लिए हम ये डिश अभी तैयार कर रहे हैं। और अब हमारा पेस्ट जो है वो पक करके तैयार हो चुका है। लगभग 5 से 7 मिनट में कुछ इस तरह से आपको दिखने लगेगा। और अब ये अच्छी तरीके से पक चुका है तो हम इसमें डालेंगे मसाले, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, गरम मसाला, और ये है कश्मीरी मिर्च जो कि सिर्फ कलर के लिए है, ये तीखा नहीं होता है। तो अब हम क्या करेंगे, इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आपस में मिला लेंगे और 2-3 मिनट के लिए इस पेस्ट को हम फिर से पका लेंगे अच्छे तरीके से। और अब समय है इसमें पानी डाल लेने का। तो हम यहाँ पर 2 कप पानी डालेंगे, एक एक करके डालेंगे। पहले 1 कप को डालने के बाद मिला लेंगे, फिर थोड़ी देर बाद 1 कप और डालेंगे। अब आपको क्या करना है, किसनी ले लेनी है कुछ इस तरह से, और आपको पनीर को सीधा क्या करना है, इसके ऊपर में किसना है। बहुत ही स्मॉल स्मॉल पीसेस में इसमें वो अपने आप बढ़ जाते हैं और आपको हम अभी दिखाएंगे। तो ये बहुत ही प्यारा दिख रहा है, आप देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, अपने सारे पनीर को 200 ग्राम का जो हमारा पीस था उसे छोटे-छोटे स्लाइसेस इस तरह से करके हम पूरा का पूरा उसे डाल देंगे अपने कढ़ाई पर और फिर इस पेस्ट के साथ उसे मिला करके हम इसे पका लेंगे। लगभग 5 मिनट तक हम इसे पका लेंगे लो फ्लेम में। और अब ये बिल्कुल पक करके तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं, और बन गया है आपका लजीज Paneer Bharta की सब्जी। और अब आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो इस तरह से आप भी बना सकते हैं लजीज और टेस्टी Paneer Bharta की सब्जी और आप इसे टेस्ट कर सकते हैं, बच्चे इसे खूब पसंद करेंगे। और अगर आपको बिल्कुल भी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।